Hello, welcome to my channel Diamond Super Study Classes. और आप लोगों का जैसा कि मैंने बताया था कि class 12 का जो आप लोगों का जो नया सिलेबस, Lattest Syllabus जो आया है आप लोगों का, तो वो मैं इंग्लिश स्टार्ट कर दूंगा, आप लोगों की बताना, इंग्लिश टू हिंदी बताना स्टार्ट कर दूंगा। और ये सबसे बड़ी बात होगी कि ये जो वीडियो मैं डाल रहा हूँ यूपी बोर्ड में पहली बार ये वीडियो पड़ रही है, और इस अभी तक इस मेरे अलावा मतलब कि ये जो वीडियो पड़ेगी पब्लिश होगी, इसके अलावा अभी तक कोई भी वीडियो ये नहीं डाला है। ओके, मतलब कि अभी तक किसी ने पढ़ाना स्टार्ट नहीं किया, अन्य लोगों ने तो बहुत पढ़ाया बट यूपी बोर्ड में अभी किसी ने भी स्टार्ट नहीं किया है। तो ये यूपी बोर्ड में पहली वीडियो मेरी होगी यहाँ पर, ठीक है, ये सबसे बड़ी बात होगी आपके लिए। तो आइए हम लोग अपना जो चैप्टर है prose का पहला सेक्शन जो हमारा चैप्टर है वो स्टार्ट करते हैं। और आपका जो पहला चैप्टर है flamingo, ये आपकी बुक मतलब कि बुक का नाम है flamingo, जो एनसीईआरटी बेस्ड है। ओके, तो आइए हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। The last lesson, आपका पहला चैप्टर कौन सा है? The last lesson. Okay, तो इसको अल्फोंस डॉडेट जी ने लिखा है। किसने लिखा है? इसके राइटर हैं अल्फोंस डॉडेट जी। ओके, तो आइए जरा अबाउट द ऑथर हम देख लेते हैं, और इसको बहुत ही क्लोजली, बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ना है, एक एक चीज़ें इंडिकेट करते हुए चलना है, अच्छे से समझते हुए चलना है। ओके, तो आइए देखते हैं अल्फोंस डॉडेट 1840 टू 1897। ओके, मतलब कि ये इनकी आप लोग जानते ही होंगे। वाज अ फ्रेंच नॉवलिस्ट, ये कौन थे? फ्रेंच के एक नोबल, नोबल, नॉवलिस्ट थे। Okay, and short story writer, और ये शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे। The last lesson is set in the days of the Franco Prussian war in, ये पर्शियन वार कब हुआ था आपको बता दें तो पर्शियन वार ये मतलब कि 1870 टू 1880, 1871 में हुआ था, 1 ईयर का चला था। ओके, तो ये फ्रेंचो और पर्शियन के बीच में युद्ध चला था, तो वही की ये घटना है, मतलब कि वहीं से ये last lesson लिया गया है और बताया गया उसमें थोड़ा सा, ठीक है। In which France was defeated by Prussia lead by Bismarck, तो जिसमें फ्रेंच हार गया था किससे? पर्शिया से, और लीड उस वक्त कौन कर रहा था? बिस्मार्क कर रहा था, ठीक है, बिस्मार्क लीड कर रहे थे। Prussia then consisted of what now are the nations of Germany, और जो पर्शिया थी वो बन गई थी क्या, जो अब है क्या है, द नेशंस मतलब राष्ट्र है, ऑफ जर्मनी, किसका? जर्मनी का राष्ट्र है। Poland and parts of Austria, ठीक है, मतलब कि पोलैंड और ऑस्ट्रिया का ये सब भाग हैं, ठीक है। पर्शिया इन दिस, ये Germany, Poland and parts of Austria. In this story, story the French district of Alsace and Lorraine have passed into Prussian hands.
तो इस कहानी में जो फ्रेंच है वो फ्रेंच के कुछ ज़िले, दो ज़िले एल्सेक एंड जो लॉरेन थे वो जा चुके थे, किसमें चले गए थे, पर्शियन में, ठीक है, पर्शियन के हाथों में जा चुके थे और मतलब कि वो लोग हार गए थे फ्रेंच वाले, ठीक है, पर्शियन से। तो read the story to find out what effect this had on on life at school. तो इस स्टोरी को पढ़कर हम देखते हैं इसके माध्यम से क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्या प्रभाव पड़ा उस टाइम में, मतलब कि स्कूल लाइफ में, जो स्कूल लाइफ होता था, जो विद्यालय वर्ग का जीवन होता था, तो उस पर क्या प्रभाव पड़ा था इस युद्ध का, वही हम आप इस स्टोरी में देखेंगे। ओके, और ये अल्फोंस डॉडेट जी ने स्वयं लिखा है और अपने भी स्टोरी में लिखा है, मतलब कि उन्हीं की एक घटना है, उसी को बताया गया है। ओके, तो आइए स्टोरी में आगे चलते हैं और आपको स्टोरी बताते हैं क्या हुआ है इसके अंदर। आई स्टार्टेड फॉर स्कूल, मैंने शुरू किया था फॉर स्कूल, स्कूल जाने के लिए, वेरी लेट मतलब बहुत ही देर से। राइटर के बारे में बताया गया और वो स्कूल जा रहे हैं, ठीक है। तो that morning, उस सुबह, तो आप लोग भी जैसे स्कूल जाते हैं तो थोड़ा देर हो जाती है, लेकिन इन्होंने बहुत ही देर कर दी थी स्कूल जाने के लिए, ठीक है। And was in great dread, और सबसे बड़ा मतलब भय, मतलब या डर ऑफ स्कॉल्डिंग, डांट खाने का यह था, स्पेशली मुख्य रूप से because एम हैमल, क्योंकि एम हैमल उसके सर थे, उसके मतलब कि टीचर थे एम हैमल, हैड सेड, उन्होंने कहा था दैट कि ही वुड क्वेश्चन, कि वो सवाल करेंगे अस हमसे ऑन पार्टिसिपल्स, किस पर सवाल करेंगे, पार्टिसिपल्स पर। आप लोग पार्टिसिपल का नाम सुने होंगे, ओके, तो वो पार्टिसिपल्स पर सभी से सवाल पूछेंगे। And I did not know, और मैं नहीं जानता था, द फर्स्ट वर्ड, पहला शब्द अबाउट देम, उसके बारे में, ठीक है। तो मतलब पार्टिसिपल के बारे में पहला भी शब्द मैं नहीं जानता था। फॉर अ मोमेंट, कुछ क्षण के लिए, I thought, मैंने सोचा, ऑफ रनिंग मतलब भाग जाने, भाग जाने का मैंने सोचा। रनिंग अवे मतलब क्या जान हो मतलब करना, उसने सोचा मैं भाग जाऊं, ठीक है। एंड स्पेंडिंग, और या फिर और व्यतीत करूं, the day out of doors मतलब सारा दिन व्यतीत करूं। डोर्स मतलब क्या होता है, दरवाजे से बाहर, या फिर अपने घर के बाहर निकल जाऊं और पूरा दिन व्यतीत करूं, ठीक है। इट वाज सो वार्म, यह बहुत ही गर्म था, मतलब जब वो बाहर निकला तो सूर्य निकला था और बहुत ही गर्म हो रही थी, या फिर गर्मी का मौसम था। सो ब्राइट, बहुत ही चमकीला था, सूर्य चमक रहा था। Okay, the birds were chirping, और जो पक्षी थे या चिड़िया चहचहा रही थी, at the edge of the woods, मतलब कि जो लकड़ी के किनारों पर, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं पेड़ के किनारे पर डाल पर बैठी चिड़िया चहचहा रही थी। And in the open field, और खुले मैदान में, बैक खुले मैदान के पीछे या फिर खुले मैदान में, ऑफ द सॉमिल, जो सॉमिल के पीछे खुला मैदान था, द पर्सियन सोल्जर्स, तो वहाँ पे पर्सियन सोल्जर थे, वर ड्रिलिंग, वो अभ्यास कर रहे थे, ठीक है, युद्ध का अभ्यास कर रहे थे, वही जो अभी ऊपर पर्सियन का बताया मैंने, ठीक है। तो वो पर्सियन सोल्जर क्या कर रहे थे, सैनिक जो थे पर्सिया के, वो ड्रिलिंग कर रहे थे। It was all much more, और यह सब कुछ बहुत था, टेम्पटिंग मतलब रोमांचकारी, यह सब कुछ बहुत रोमांचकारी था। Then the rule rule for participles, मतलब किसकी तुलना में बता रहे हैं, the rule जो नियम थे, फॉर पार्टिसिपल्स जो पार्टिसिपल के नियम थे उसकी तुलना में ये सारी चीज़ें बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रही थी, बहुत ही रोमांचकारी लग रही थी राइटर को। Okay, but I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास थी क्या ताकत, टू रेसिस्ट मतलब रोकने की, ठीक है, या ठहरने की। एंड हरीड, और मैंने जल्दी किया, ऑफ टू स्कूल, किसके लिए, स्कूल जाने के लिए मैंने जल्दी किया कि नहीं ये सब चीज़ें छोड़ो स्कूल चलो। ओके, क्योंकि ऑलरेडी देर हो चुकी है। यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। When I passed the town hall there, जब मैंने, जब मैं गुजर गया, the town जो शहर से हाल, जो शहर का हाल था या फिर शहर में जब पहुंचा तो हाल था, देयर वाज अ क्राउड, जहाँ पर भीड़ लगी हुई थी, मतलब क्राउड मतलब क्या होता है, भीड़, तो जहाँ पर भीड़ लगी हुई थी, in front of the bulletin board, किसके सामने भीड़ लगी हुई थी, इन फ्रंट ऑफ मतलब किसके सामने, के सामने द बुलेटिन बोर्ड। आप लोग बुलेटिन बोर्ड का नाम सुने होंगे, बुलेटिन समाचार आते हैं, बुलेटिन न्यूज आती है, ये चीज़ हो आप लोग सुने होंगे, ठीक है। तो उसी तरह बुलेटिन बोर्ड लगे होते थे, तो वहाँ पर क्या किया जाता था, उस पर न्यूज छपती थी, मतलब कि जो खबरें होती थी उस पर वो छपती थी, ठीक है। आगे लिखा भी गया है for the last two years, क्योंकि उस पर क्या होता था, दो साल की जो अंतिम जो दो साल से पुरानी थी, ऑल our bad news, जो हम, जो मतलब हमारी सारी जो बुरी खबरें होती थी, had come for from there, वहीं पर वो लिखी जाती थी, ठीक है, वहाँ पर वो लिखी लिख दी जाती थी, ठीक है। और वो क्या चीज़ थी, किसके बारे में लिखा जाता था, द लास्ट बैटल्स, मतलब कि युद्ध होने के परिणाम का, है ना। द ड्राफ्ट, यहाँ पर ड्राफ्ट मतलब कि जो कुछ प्रारूप वाली चीज़ें होती थी। Okay, the orders of the commanding officer, और उनके आदेश जो कमांड करते थे, जो संचालन करते थे ऑफिसर, या फिर जो ऑफिसर क्या कह सकते हैं, जो अधिकारी लोग होते थे, जो कमांड करते थे, संचालन करते थे, तो उनके द्वारा जो भी आदेश दिए जाते थे वो सब उस पर छपते थे। Okay, and I thought to myself, और मैंने सोचा, टू my self मतलब स्वयं से, स्वयं के द्वारा सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके, मैंने बिना रुके सोचा स्वयं से, what can be the matter now, अब ये कौन सा या फिर क्या हो सकता है, द मैटर नाउ, अब कौन सा मामला ये हो सकता है। मतलब जो भीड़ भाड़ लगी थी वो देख मतलब चलते जा रहा था, चलते जा रहे थे और वो सोच रहे थे अब क्या मैटर हो गया, ये इतनी भीड़ क्यों लगी है, ठीक है।
देन तब as I hurried by as fast as I could go, मैं जल्दी में था, बाई मतलब कि जल्दी जल्दी मैं चल रहा था, चल रहा था मैं जल्दी जल्दी, I could go मैं जा सकता था और जा रहा था, ठीक है, जल्दी जल्दी मैं जा रहा था। द ब्लैक स्मिथ, तो एक ब्लैक स्मिथ था, एक या लोहार कह सकते हैं, ठीक है, वाचटर, किस जिसका नाम क्या था, वास्टर का नाम था, हु वाज देयर, तो वो वहीं पर था, विद हिज अप्रेंटिस, मतलब अपने अभ्यासकर्ताओं के साथ, ठीक है। अप्रेंटिस का मतलब आप कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं अप्रेंटिस, जो प्रशिक्षार्थी थी, ठीक है, कुछ प्रशिक्षार्थी होते हैं अप्रेंटिस कहते हैं उनको, ठीक है, तो वो भी उन्हीं के साथ वहीं पर। तो जो प्रशिक्षार्थी होते हैं या अप्रेंटिस आप लोग समझ सकते हैं, सिखाने वाले थोड़ा सा, ठीक है। तो रीडिंग द बुलेटिन, उसी को पढ़ते हुए, मतलब वो बुलेटिन को जो न्यूज़ थी, वो खबर थी, वो पढ़ रहे थे, उसको कॉल्ड आफ्टर मी, और मुझको उसके बाद पुकारा, उनको पढ़ रहे थे उसके बाद मुझको उन्होंने पुकारा या बुलाया। Do not go so fast, इतना भी जल्दी मत जाओ। उन्होंने क्या कहा कि इतना जल्दी मत जाओ, बब you all get to your school in plenty of time, तुम इतनी जल्दी मत जाओ, तुम्हारा, उन्होंने क्या कहा, बब देर नहीं हुई है, you, you will get to your school, तुम पा जाओगे अपना school in plenty of time, मतलब प्लेंटी मतलब आप समझ सकते हैं पर्याप्त होता है, पर्याप्त समय में, ठीक है। तो मतलब क्यों पर्याप्त समय होता है बेल लगने का, तो उन्होंने कहा कि इतना जल्दी मत करो, देर नहीं हुई है अभी तुम्हें, और तुम अपना स्कूल पा सकते हो पर्याप्त समय में, ठीक है। यहाँ पर आप लोग रुक जाइए और इसके आगे जो चलेगा वो मैं फिर आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। थोड़ा-थोड़ा आप लोगों को देखना है तो मैंने आप लोगों को एम हैमेल के बारे में बताया और अल्फोंस डॉडेट जी के बारे में बताया, राइटर के बारे में बताया, और जो स्टोरी चल रही है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है, क्या-क्या हो रहा है, राइटर स्कूल जा रहे हैं, ओके। और आई होप आप लोगों को इतना अच्छे से समझ में आया होगा, और आप, आप लोगों को अगर थोड़ा सा ना समझ में आया हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से मुझसे बता सकते हैं, ठीक है। आप लोगों को कोई भी परेशानी हो तुरंत आप कमेंट करिए मुझे, मैं आप उसको मतलब कि एक्सप्लेन करूंगा, अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बस आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट जो पार्ट रहेगा वो आपको दूसरे दिन मिलेगा, ओके। इसके आगे आप लोगों को, ठीक है, आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर आप लोगों को अच्छे से समझ में आया है तो आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलिए, और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और साथ में प्रेस, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलते हैं, धन्यवाद।